सो, canada को आप लोग दुनिया के सबसे ज़्यादा डेवलप्ड देशों में से एक मानते होंगे, बट रियल canada कुछ ऐसा दिखता है।
लोग खुलेआम ड्रग्स कर रहे हैं, बेघर हैं, भिखारी हैं और काफ़ी इंडिया के स्टूडेंट्स भी वहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि उनको डर है कि वो गलती से डिपोर्ट ना हो जाएं। canada जो कुछ टाइम पहले तक परफेक्ट कंट्री के नाम से जाना जाता था, बट आज यहाँ की कहानी कुछ और है। और इंडिया के लोग भी canada को सेकंड होम मानते हैं क्योंकि अमेरिका का ग्रीन कार्ड मिलना मुश्किल है और canada की पीआर तो आसानी से हो ही जाती है। यहाँ का तो हेल्थ केयर भी फ्री है और टूरिस्ट के लिए भी अच्छी कंट्री है, बट हमेशा से ऐसी कंट्रीज़ की इंटरनेट पे सिर्फ एक ही साइड दिखाई जाती है।
तो चलिए आज canada की डार्क साइड को समझते हैं।
canada की हिपोक्रेसी से पर्दा उठाते हैं आज।
सो, आप लोगों में से भी काफ़ी लोग स्टूडेंट्स होंगे और उनके भी फर्स्ट ऑप्शन में canada होगी। मेरे भी काफ़ी नोन्स थे जिनके फर्स्ट ऑप्शन canada थी, बट अनफॉर्चुनेटली उस टाइम उनका वीज़ा कैंसिल हो गया। बट आज के टाइम में मैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा लक्की समझता हूँ क्योंकि उस टाइम उन लोगों को canada की डार्क साइड के बारे में नहीं पता था। आज मुझे पता है और मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता हूँ हमारी कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ canada की डार्क साइड।
इस वीडियो में आप क्लियरली देख सकते हो canada के स्टूडेंट प्रोटेस्ट कर रहे हैं और canada के प्रेसिडेंट और वहाँ के काफ़ी मिनिस्टर्स ने बोला है कि अब हम और स्टूडेंट्स नहीं ले सकते।
सो, canada के सिर्फ लीडर्स ही नहीं, लोग भी ऐसा ही समझते हैं। और वेल, canada एक इमिग्रेंट फ्रेंडली कंट्री नहीं था? हाँ, ये सच नहीं है।
canada एक इतना बड़ा देश है, इसमें तीन इंडिया समा जाएं और इसकी पॉपुलेशन चार करोड़ से कम है और हमारे देश में दिल्ली मुंबई की पॉपुलेशन मिला के पाँच करोड़ से ज़्यादा है।
सो, canada में इतनी पॉपुलेशन कम होने की वजह से वहाँ पर है लेबर शॉर्टेज। और कुछ टाइम पहले ये वीडियो सरफेस हो रही थी इंटरनेट पे जिसमें एक महिला बोल रही थी कि canada में अगर आपको अमेज़न पार्सल रिटर्न करना है तो कोई आपके घर से पिकअप करने नहीं आएगा, आपको उसको canada पोस्ट में जाके खुद ड्रॉप करके आना पड़ेगा।
Huge appreciation, huge appreciation for the systems that are set in India and for my Amazon wale bhaiyas who come and take the package so I don't have to walk in the heat.
Canada को लोगों की ज़रूरत है, इसलिए 2021 तक पाँच सालों के लिए canada ने ओपन डोर पॉलिसी अपनाई और बन गया fastest growing G seven country. But 2021 के बाद इन्होंने अपनी पॉलिसी थोड़ी सी चेंज कर दी।
इमिग्रेंट्स की टेंशन इस हद तक बढ़ती जा रही है कि सरकार पे भी अब इसका असर दिख रहा है, क्योंकि कैनेडियंस बोल रहे हैं कि हम और इमिग्रेंट्स नहीं ले सकते। तो सरकार ने ये फैसला लिया है जो टेम्पररी रेजिडेंस है उसकी वैल्यू 6.2% से कम करके 5% तक लेके आएंगे। और हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि canada में वन थर्ड स्टूडेंट्स तो हमारे इंडिया के ही हैं। और स्टूडेंट्स को कैनेडियन बैंक में बीस हज़ार डॉलर डिपॉजिट करके रखने पड़ते हैं as a guaranteed investment certificate.
सो, आने वाले दो सालों के लिए canada ने इमिग्रेंट्स के लिए एक कैप लगा दी है, यानी वो बहुत कम स्टूडेंट्स को या बहुत कम इमिग्रेंट्स को अपने कंट्री में एंट्री देगी। बट ये ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि canada एक सेल्फिश कंट्री है। जब तक उनको किसी स्टूडेंट की, किसी लेबर की, किसी इमिग्रेंट्स की ज़रूरत होती है, तब तक तो वो दोनों हाथों से उनका स्वागत करते हैं और कैनेडियन लोकल्स भी उनका अच्छे से ट्रीट करते हैं और अच्छे से उनका स्वागत करते हैं। बट जब जैसे ही उनको लगता है कि अब हालात ठीक नहीं है, तब वो उनको डिपोर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। क्या आप ऐसे देश में अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं? canada की हिपोक्रेसी उनके इकोनॉमी से ही झलकती है। आज की डेट में canada में एक हाउसिंग क्राइसिस चल रहा है।
I can't buy anything. I can't afford the rent these days. How the hell are, is anyone existing in Canada? Like, I just, I feel trapped.
Canadian government 2031 तक 3.87 मिलियन घर कंस्ट्रक्ट कर सकती है, बट उस टाइम तक 5 मिलियन घर की ज़रूरत होगी। canada में एक एवरेज घर की कॉस्ट है सेवन लाख डॉलर्स, यानी कि साढ़े चार करोड़ रुपए। और आप लोग ये सोचोगे कि canada में जाके आप कैनेडियन डॉलर में ही तो छापोगे तो आप घर तो अफोर्ड कर ही सकते हो, राइट? बट सच तो ये है कि अगर आपका एवरेज एनुअल इनकम 1,95,000 से कम है तो आप लोन भी नहीं ले सकते। हमारी तो बात छोड़िए, बट आज की रियलिटी ये है कि canada में टॉप टेन रिचेस्ट लोग ही लोन ले पा रहे हैं। सच्चाई ये है कि अगर आज की डेट में आप canada जाते हो तो आप पहली बात तो घर ले नहीं सकते, अगर ले भी लो तो सारी ज़िंदगी आपको उसका लोन उतारना पड़ेगा।
दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे बड़ा देश होने के बावजूद, इतना ज़्यादा लेस पॉपुलेटेड होने के बावजूद भी इस देश में काफ़ी ज़्यादा लोग आज भी बेघर हैं।
सोचिए, ज़्यादातर लोग माइनस बीस डिग्री टेम्परेचर पे भी सड़कों पे रहने पे मजबूर हैं, क्योंकि ज़्यादातर सिटीज़ वहाँ पर अमेरिकी बॉर्डर्स पे स्थित है और नॉर्थ वाली साइड पे वहाँ पर कोई भी नहीं रहता है, क्योंकि नॉर्थ वाली साइड पड़ती है सबसे ज़्यादा ठंड।
और जो से शहर शहर बचे हैं वो भी रहने लायक नहीं बचे ड्रग्स की वजह से।
आपको विश्वास नहीं होगा बट canada के ब्रिटिश कोलंबिया में ड्रग्स लीगल है और हार्ड ड्रग्स की बात हो रही है इसमें, जैसे कि मॉर्फिन, हेरोइन, मैथ, कोकेन। और अगर आप 18 साल से अबव हैं तो आप आसानी से ड्रग्स कैरी कर सकते हो। इसमें भी लिमिट है 2.5 ग्राम, आप ड्रग्स लेके कहीं भी जा सकते हो।
ऐसा नहीं है कि ये प्रॉब्लम canada में ड्रग लीगलाइज करने के बाद हुई है, बट असलियत ये है कि लीगल करने से पहले भी canada की तीन परसेंट पॉपुलेशन ये एक्सेप्ट करती थी कि हम हार्ड ड्रग्स लेते हैं। बट एक्चुअली अब अगर असली रिपोर्ट्स पे जाएं तो canada की कुछ रिपोर्ट्स कहती है कि 21 परसेंट पॉपुलेशन canada की, यानी 6 मिलियन लोग हार्ड ड्रग्स के शिकार हैं और आज भी वो हार्ड ड्रग्स लेते होंगे। छः मिलियन लोग, यानी एक टाइम का मेरा यूट्यूब सब्सक्राइबर बटन का सपना छः मिलियन, कितने ज़्यादा होते हैं छः मिलियन लोग। बट ये शर्मनाक बात तब बन जाती है एक देश के लिए जब उस देश का हेल्थ केयर बहुत माना परमाना हेल्थ केयर होता है, जिसको लोग इतना हवा बनाते हैं कि हाँ canada जाएंगे तो वहाँ का हेल्थ केयर बहुत अच्छा है। उस देश में जब 21% पॉपुलेशन हार्ड ड्रग की शिकार हो तो ये भी बहुत बड़ी हिपोक्रेसी है अपने आप में। सब लोग जो भी canada जाते हैं वो सबसे पहली बात ये करते हैं कि canada का हेल्थ केयर सिस्टम बहुत बढ़िया है, जो कि उन लोगों के हिसाब से होगा भी। बट अब हम इसकी रियलिटी की बात करते हैं। canada के जो हॉस्पिटल के जो चार्जेस होते हैं सेवेंटी परसेंट गवर्नमेंट देती है, थर्टी परसेंट प्राइवेट। जो सेवेंटी परसेंट गवर्नमेंट चार्जेस देती है वो अपनी जेब से नहीं देती, वो टैक्स पेयर की जेब में से देती है, जो कि जैसे जैसे मान लो मैंने अपना इलाज कराना है तो मेरे इलाज के लिए बाकी लोगों के टैक्सेस में से पैसे ऑलरेडी आ चुके हैं। बट इससे भी डीप जब मैंने रिसर्च करने के बारे में सोची canada के हेल्थ केयर के बारे में, तो इतना डार्क रियलिटी है जो आप सुन के हैरान हो जाओगे। आज के टाइम में जो वहाँ के डॉक्टर्स भी कहते हैं कि canada की हेल्थ केयर का सबसे बुरी चीज़ ये है कि उसका वेटिंग टाइम। वेटिंग टाइम इतना बुरा है वहाँ का कि जैसे मान लो आप किसी डॉक्टर के पास गए और उसने आपको प्रिस्क्राइब कर दिया कि इस स्पेशलिस्ट के पास आपको जाना चाहिए, तो ये भी हो सकता है कि उस स्पेशलिस्ट की आपको अपॉइंटमेंट लेने के लिए छः से आठ महीने तक का टाइम लग जाए। तो वेटिंग टाइम इतना ज़्यादा है, उसके पीछे बहुत ज़्यादा ज़्यादा रीजंस है, जैसे डॉक्टर्स का रेस्ट टाइम, बहुत ज़्यादा लोड डॉक्टर्स पे, और भी बहुत सारे रीज़न है वेटिंग टाइम बढ़ाने के लिए। हालांकि अगर आपको लग रहा होगा कि canada का हेल्थ केयर है तो सब कुछ फ्री होता होगा, सब कुछ कवर होता होगा, बट ऐसा नहीं है, कुछ चीज़ें हैं जो वहाँ पर भी कवर नहीं होती।
आपकी मेडिसिन के, डेंटल सर्जरीज़ के, आई सर्जरीज़ के और बाई चांस अगर आपको कोई इंजरी हुई और उसके लिए फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाना पड़ा तो उसके लिए भी आपको पैसे अलग से देने पड़ेंगे।
सो, मैं पर्सनली कुछ ऐसे लोगों को जानता हूँ जो canada से इंडिया फ्लाई करते हैं अपनी डेंटल सर्जरी करवाने के लिए, यहाँ रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, अपनी सर्जरी कराते हैं, फिर टिकट लेके canada जाते हैं। बट ये सब उनकी दोनों साइड की टिकट्स, उनका रहना पीना, सर्जरी की कॉस्ट, वो सब मिला के भी canada में डेंटल सर्जरी से सस्ती पड़ती है। बट काफ़ी लोग जो नए नए canada गए हैं और इतना पैसा लगा के, वो कहते हैं कि इंडिया की हेल्थ जो इंडस्ट्री है वो अच्छी नहीं है, canada की हेल्थ इंडस्ट्री अच्छी है। बट एक रियलिटी चेक और मैं आज जाता जाता आपको दे दूं कि इंडिया में अगर प्रेग्नेंट लेडी को गायनेक के पास अपॉइंटमेंट लेनी हो तो उसको वेटिंग टाइम मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा दो हफ्ते, तीन हफ्ते। बट canada में एक प्रेग्नेंट लेडी को गायनेक के पास अपॉइंटमेंट टाइम मिलता है तीस तीस हफ्तों के बाद।
सर्जरीज़ के लिए तो बहुत ही ज़्यादा वेट करना पड़ता है। जनरल सर्जरीज़ के लिए 21 हफ्ते, यूरोलॉजी के लिए वेटिंग टाइम है 31 हफ्ते, ऑर्थोपेडिक सर्जरीज़ के लिए 45 वीक्स तक। और सर्जरीज तो छोड़ दो, अगर आपको टेस्ट भी कराने हैं तब भी 12 से 14 हफ्ते तक रुकना पड़ेगा।
एक बच्चा जो बैंक से लोन लेके या माँ बाप की पूरी संपत्ति लगा के canada जाता है, उसको कोई रिप्रेजेंटेशन ही नहीं मिलती। वहाँ पर जाके बाई चांस एक लॉ चेंज हुआ और आपकी ज़िंदगी खलास, आप हो जाओगे डिपोर्ट।
सो, इस वीडियो में मेरा ऑब्जेक्टिव canada को नीचा दिखाने का नहीं था, बट ये बताने का था कि प्रॉब्लम्स हर देश में होती है और अच्छाइयाँ भी हर देश में होती है, बट इंडिया के लोग इंडिया में हमेशा प्रॉब्लम्स ही देखते हैं। बट जो लोग canada में जाते हैं, मान लो आपके भाई बहन या नोन कोई फ्रेंड्स गए हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आपको रियलिटी चेक दें, कि रियल फेस दिखाए। वो हमेशा वन साइड दिखाते हैं कि जब वो घूम रहे होते हैं वीकेंड्स पे, पार्टीज़ कर रहे होते हैं, अच्छी लाइफस्टाइल जी रहे होते हैं, मान लो हाँ, महीने में एक बार जी रहे होते हैं, वो आपको फ़ोटोज़ दिखाते हैं घूमने फिरने की, तो आप इम्प्रेस हो जाते हो। वो है वन साइड वहाँ की स्टोरी की। तो उनका भी फ़र्ज़ बनता है और मेरा भी फ़र्ज़ बनता था, तो मैंने वीडियो बना दी कि आपको वहाँ की रियलिटी दिखाने का, कि आप वहाँ पर आ रहे हो तो आप क्या देखने के लिए आ रहे हो। वो सब उनका माइंडसेट भी ऐसा रहता होगा कि वो 30-40 लाख रुपए अपना लगा के गए हैं, वो किसी चीज़ को बुरा तो नहीं बता सकते, बट एटलीस्ट ह्यूमैनिटी के लिए उनको दूसरे को गाइड कर देना चाहिए कि नहीं अब canada ठीक कंट्री नहीं है फ़िलहाल कुछ साल आने के लिए। आपने अगर बाहर जाके स्टडी करनी है तो आप किसी और देश में ट्राई कर लो जो canada से बेटर हो, क्योंकि सब लोग canada भाग रहे हैं तो canada मत भागो। canada का आज के टाइम में हाल बहुत ज़्यादा बुरा है। और अगर आपका कोई यार दोस्त रिश्तेदार बोलता है कि हाँ हम गए हैं या हमारे बच्चे गए हैं, हमारे नॉन canada गए हैं, वो सेटल है, खुश है, नहीं है। आप वहाँ के लोगों से पूछो। ये बात मैं कह रहा हूँ जो अभी 1 2 3 4 साल में गए हैं, बट जो पहले गए हैं, जिनके पीआर है, जिनका पूरी पूरी फैमिली बच्चे सब गए हैं, उनकी बात अलग है जिसमें 5 7 8 लोग कमा रहे हैं। बट अगर जिनके बच्चे गए हैं, जिनके भाई बहन गए हैं, उनकी कहानी बहुत ज़्यादा अलग है। उनसे अपने आप को रिलेट मत करो। अगर कोई एक बेवकूफ़ी कर रहा है, आपको वो बेवकूफ़ी करने की ज़रूरत नहीं है। ये कल्चर इंडिया में एक टाइम पे बहुत ज़्यादा हाइप पकड़ ली थी इसने कि लोग अपने घर बेच के, प्रॉपर्टीज़ बेच के, कुछ गिरवी रख के बाहर भाग रहे थे। बट आज के टाइम में सीरियसली हम जैसों की वीडियोस देख के काफ़ी लोगों में रुकावट आई है और वो नहीं जा रहे लोग, जो कि बहुत अच्छा कर रहे हैं। आप इंडिया की इंफ्रास्ट्रक्चर देखो, बहुत अच्छा हो रहा है। इंडिया का हेल्थ सिस्टम canada से बहुत ही ज़्यादा बेहतर है और हर चीज़ में इंडिया आगे ग्रोइंग नेशन है। हालांकि आप इंडिया से बाहर भी जाना चाहते हो तो canada से और अच्छे देश हैं जहाँ पर आप जा सकते हो। जो सा आपको लड्डू बड़ा दिख रहा है वो ऐसा सच नहीं है, ग्रास हमेशा दूसरी साइड पे ज़्यादा हरी लगती है। तो ये ट्रैप पे बिल्कुल भी मत फंसो। लोगों की फ़ोटोज़ या इंस्टाग्राम स्टोरीज़ देख के उनके जाल में मत फंसो, ठीक है। बस इतना आपको मैंने गाइड करना था। बाकी तो हमारा देश महान, इंडिया से बढ़िया कोई देश भी नहीं है। जल्दी मिलते हैं अगले ब्लॉग में।